तो सबसे पहले हम इसमें देखेंगे कि election जो है हमारे country में तो democratic country होती है उसके लिए बहुत important एक role play करती है तो उसको किस तरीके से fair बनाया जा सके किस तरीके से उसको proper तरीके से चलाया जा सके उसको हम इसमें देखेंगे और किस तरीके से representation होता है लोगों का या उनके जो representatives होते हैं किस तरीके से लोगों को represent करते हैं democracy में उसके बारे में हम इसमें देखेंगे तो उससे पहले थोड़ा सा introduction यहां पर है इस introduction से आपको idea लगेगा कि क्यों हमें fair elections के लिए या अपने एक better representation के लिए कुछ set of rules की जरुरत होती है for example if you have ever played chess ठीक है यह ध्यान से सुनी है what would happen if the black knight suddenly started moving straight rather than two and a half squares तो आप यह जानते होंगे कि जो आपके knight होता है वो two and a half चलता है but अगर वो सीधा straight चलने लग जाए तो क्या होगा और what would happen if in a game of a cricket there were no empires तो इसमें क्या होगा in any sport we need follow some certain rules तो यह आप कोई क्या समझाना चाहरे है कि कोई भी अगर game हो उसके लिए आपको कुछ certain rules की आफस्चता होती है जिसको आपको follow करना होता है change the rules and outcome of the same would be very different अगर आप कोई भी rule change करते हैं तो outcome same थोड़ी रहेगा जो पहले था वो नहीं रहेगा similarly a game needs an impartial empire whose decision is accepted by all the players एक ऐसा empire भी चाहे होगा जिसका decision दोनों तरफ की teams हो उसके सारे players उसको मानते हो the rules and the empire have to be agreed upon before we begin to play a game अब जो आपके players है या जो rules है और जो आपके खेलने जो empires है उनके बीच में एक agreement होना चाहिए कि जो आपके rules बने हुए है इन rules को सब लोग accept करेंगे और follow करेंगे ठीक है ना तब ही एक जाके fair game हो सकता है clear हो गया तो जिस तरीके से ये चीज गेम के लिए काम कर रही है उसी तरीके से ये चीजे जो आपके set of rules होते है या जो कुछ ऐसे institutions होते है जो empire का काम करते हैं election में जो देखते हैं कि हर चीज सही हो रही है नहीं हो रही है तो वही चीज election में भी आपके काम करती है there are different rules or systems of conducting elections the outcome of the election depends on the rules we have adopted clear हो गया different type के आपके elections होते हैं पर जो उनका outcomes होता है वो depend करता है कि आपके यहां किस तरीके के rules है elections के ठीक है ना we need some machinery to conduct the elections in an impartial manner हमको कुछ ऐसे एक system चाहिए एक machinery चाहिए जो बिना पक्षपाद भेदभाव के क्या करवाए आपके elections करवाए since these two decisions need to be taken before the game of electoral politics can begin तो यह जो rules है यह जो set of आपके mechanism है यह पहले से ही तयार होना चाहिए ठीक है ना these cannot be left to any government यह किसी government पे नहीं छोड़ देना चाहिए क्यों government बाद में बनाएगी उस पहले elections करवा लेते हैं ऐसा नहीं है election से पहले ही आपके पास क्या होने चाहिए set of rules होने चाहिए ठीक है ना this is why these basic decisions about elections are written down in the constitution of a democratic country तो जो भी आपकी democratic countries होती है उनके पास पहले से ही उनके constitution में set of rules होते हैं कि किस तरीके से elections को conduct कराया जाएगा ठीक है ना और क्या हम इस chapter में देखेंगे चली देखते हैं इन देखेंगे कि किस तरीके से आपके election और जो representation होता है democratic country में कैसे होता है तो और हम इस पर भी फोकस करेंगे कि किस तरीके के जो आपके rule set किया गया है या जो mechanism है वो किस तरीके से काम करता है एक fair elections conduct करवाने के लिए ठीक है ना क्या system है कि जो आपके elections को conduct करवाता है अगर कुछ घड़ पड़ी है तो उसको change करने के लिए भी हमारे पास क्या होना चाहिए कुछ ऐसा method होना चाहिए कि हम उसको amendment कर सके है उस rule में ठीक है adopted in our country आपके country में किस तरीके का election जो method है वो आपको समझ में आएगा दूसरी बात आपको importance of provisions for free and fair elections क्या-क्या आपके कैसे rules बने हुए हैं जिससे कि एक तरीके से fair elections हो आपकी country में वो आपको समझ में आएगा उसके बाद the debate on electoral reforms तो अगर कोई गड़वड़ी है electoral system में उसको किस तरीके से reform किया जा सकता है ये चीज आपको इस chapter में समझ में आएगा ठीक है ना तो चली आगे देखते हम तो अगला topic है आपके पास elections and democracy अब उससे पहले इसको discuss करने से पहले इसमें दो questions आपसे पूछे गए हैं तो वो questions क्या है देखते हैं can we have democracy without holding elections क्या आप democracy बना सकते हैं country के इंदर बिना elections करवा है और can we hold elections without having democracy और क्या आप elections भी करवा सकते हैं बिना democracy के अगर आपके country में democracy नहीं तो elections हो सकते हैं तो यह दोनों questions आपको अजीब सा लगा होगा कि दोनों एक दूसरे पर depend हैं अगर आपके पास democracy है तभी elections करा सकते हैं और अगर आपके पास elections आप तभी करा सकते हैं जब country में democracy होगी तो समझ में आया है आपको यह क्या relation इनके बीच में चलिए वह यहां पर हम discussion करेंगे कि क्या यह questions है और इनके examples भी देखेंगे चलिए The first question reminds us the necessity of representation in the large democracy अगर कोई भी आपके democracy है जैसे कि हमारी country इतनी बड़ी आपकी democracy है तो वहां पर elections की कितनी एहमियत है वो हमें समझ में आता है All citizens cannot take direct part in making every decision therefore representatives are elected by the people this is how elections become important समझ में आपको इतनी बड़ी हमारी population है इतनी बड़ी हमारी democracy है यह हर एक व्यक्ति आपकी government में जाकर decision में part नहीं ले सकता तो इसलिए उनको क्या चाहिए होता है कि representative चाहिए होते हैं जो हमारी बाते हैं government में जाकर decision making में रख सके तो इसलिए यह बहुत important है elections कराना democracy में This is how elections become important whenever we think of India as democracy our mind invariably returns to the elections तो अगर हम अपनी country में जैसे कि democracy की बात करें तो हमारे दिमाग में सीधा elections की बात आ जाती है तो इलेक्शन से ही पता चलता है अगर elections हो रहे हैं तो एक symbol बन गया है कि elections हो रहे हैं तो country क्या है democratic है ठीक है ना We often distinguish between direct and indirect democracy A direct democracy is one where the citizens directly participate in the day-to-day elections making and in running of the government तो direct क्या हुआ जहां पर direct आप government में involved होते हैं वोट देते हैं और directly किस तरीके से हो government काम कर रही हैं उसके running में भी आप पार्टिसिबेट करते हैं जैसे की बात करें the ancient city states in Greece were considered examples of direct democracy Many would consider local governments especially Gramsava to be the closest example of direct democracy तो Greece का भी example दिया उसको भी direct policy democracy माना जाता था और हम अगर आपने Gramsava की बात करें जो village level पे होती है उसको भी आप समझ सकते हैं कि क्या है वो एक तरीक है कि direct democracy है क्योंकि आप गाओं में हैं आप direct उसमें part करते हैं और आपके गाओं क्या होते हैं छोटे होते हैं तो आप देख सकते हैं कि जो आपकी Gramsava है वो कैसे decision ले रही है गलत ले रही है तो उसके लिए directly आप आवाज उठा सकते हैं ठीक है न और आप जाके directly आप Gramsava से बात कर सकते हैं या आपके जो प्रेजिडेंट ने उन से बा Gramsava या प्रेजिडेंट से मिल सकते हैं बड़ अगर आपके करोडों लोग हैं वो कैसे government के पास जाएंगे और अपनी बाते रखेंगे तो और कितनी सारी उनकी आपकी queries होंगे बाते होंगे तो वो एक साथ सब लोग अगर रखेंगे तो कैसे होगा ठीक है ना That is why a rule by the people usually means rule by the people's representative हम कहते हैं ना constitution में the people तो by the people का मतलब by the people's representative से होता है कि जो लोग directly आपके elections में part या decision making में part नहीं लेते हैं उनके जो representatives होते हैं वो directly उसमें participate करते हैं तो ये clear होगे आपको चलिए आगे देखते हैं अब इसमें क्या कह रहे हैं हो In such an arrangement citizens choose their representatives who in return are actively involved in governing and administrating the country The method followed to choose these representatives is referred as an election तो आप समझ में आगे elections किसे का जाता है जब लोग अपने representatives को चुनते हैं Thus the citizens have a limit role in taking major decisions and in running the administration They are not very actively involved in making of the policies Citizens are involved only indirectly through their elected representatives Clear है मैंना आपको भी बताया था है लोग directly आप policies में involved में होते हैं उनके representatives उनके बहाफ पर decisions या policies को बनाते हैं This arrangement where all major decisions are taken by elected representatives The method by which people elect their representatives becomes very important तो ऐसे system में जो लोगों का representatives होते हैं उनका role बहुत important हो जाता है ठीके ना अब दूसरा question क्या था हमारे पास कि क्या elections आप बिना democracy के करा सकते हैं यह तो हमारा दूसरा question था तो चलिए उसको भी discuss कर लेते हैं The second question reminds us the fact that not all elections are democratic ठीक है ना अब कई countries ऐसी हैं जहां पे आपके democracy नहीं है पर वहां पे भी elections होते हैं कहीं पे one party system होता है एक ही party है उसी के candidates आपके पास representative है आप उनी को चुन सकते हैं आपके पास options नहीं होते हैं तो वो यह कहना चाहरा है कि ज़रूरी नहीं है कि हर जगा जहां elections हो रहे हैं वो democratic हो ठीक है ना एलाज नंबर ओफ नॉन देमोक्रेटिक कंट्रीज अलसो होल elections इन फैक नॉन देमोक्रेटिक रूलर्स आर वेरी कीन तो प्रेजन दिमसेल्फ एस देमोक्रेटिक समझ में आ गया तो जिनके पास डेमोक्रेटिक रूल नहीं है या जहां पर सिंगल पार्टी है वो ज़्यादा तरह elections को दिखाते हैं यह शो करने के लिए कि हम तो बहुत डेमोक्रेटिक कंट्री हैं और हम जो भी हैं अपने रिप्रेजेंटिव टिप्स वो लोगों की द्वारा चुने जा रहे हैं तो वो इस चीज को शो करते हैं वो इस तरीके से elections को ओल कर आते हैं जिससे के सब को लगे सब आपका election के थू हो रहा है और उनका जो rule जल रहा है उसको कोई खत्रा ना हो तीके न तो आपको यह क्या कह रहे है आपको देखना चाहिए कि आप किस तरीके से distinguish करोगे कि कौन से democratic है कौन non-democratic elections हो रहे हैं ठीक है न और किस तरीके से एक proper democratic way से आप elections को conduct करवा सकते हैं ठीक है न तो वो सारी चीज़े हमने भी discuss करें और आगे भी करेंगे चलिए this is where constitution comes in यही main role है क्योंकि हम लोग तो हर चीज आप उसमें आप rules और policies में नहीं आ सकते हैं बट constitution के पास वो role है कि वो उस role को अपना सकता है कि elections क्या हो democratically बिल्कुल fair elections हो ठीक है न the constitution of a democratic country lays down some basic rules about elections ठीक है मैंने आपको पहले भी कहा था starting introduction में कहा था कि कोई game हो या कोई election हो उसको कुछ basic rules होते हैं कुछ methods होते हैं एक machinery होते हैं जो उसमें काम कर दिये और वो machinery's और rules कहां होते हैं आपके constitution of a country में होते हैं ठीक है न the details are usually left to be worked out by laws passed by the legislatures these rules are usually about अब वो rules क्या क्या हो सकते हैं जो उसमें legislature के द्वारा बनाए जाते हैं elections को fair करने के लिए जैसे की who is eligible to vote, vote कौन कर सकता है ठीक है who is eligible to contest और election में कौन आदमी खड़ा हो सकता है representative के लिए ठीक है न who is to supervise elections, elections को कौन supervise करेगा कि elections जो हो रहे हैं वो सही तरीके से चल रहे हैं या नहीं हो रहे हैं ठीक है उनके पास choice है या नहीं है, कहीं एक ही व्यक्ति है उसी को सब vote दे रहे हैं तो उसमें choice ही नहीं होगी ठीक है न are the votes to be counted and representatives elected और किस तरीके votes count होंगे elections के बाद और किस तरीके से जो आपके representatives होंगे वो elect होंगे election में तो ये सारे basic rules कौन बनाएगा ये आपके constitution में mention किये गए हैं ठीक है न like most democratic constitutions the constitution of India answers these questions as you can see the first three questions are about ensuring that elections are free and fair and can thus be called democratic ठीक है तो जो पहले दो questions ते उससे ये पता चलता है कि ये आपकी जो elections है वो democratic है उससे ये पता चलता है कौन उसको elections में participate कर सकता है ठीक है और उससे आपको ये पता चलता है कि ये जो elections होंगे वो free and fair elections होंगे ठीक है न last two questions are about ensuring of fair representation और आखरी के दो questions उनसे ये पता चलता है कि जो representation हो वो बिलकुल साफ हो as उसमें कोई भी आपकी corruption ना हो clear this chapter you will consider both these aspects of constitution provisions about elections तो आपको ये जो questions है इन questions का जवाब इस chapter में मिलेगा कि किस तरीके से जो constitutional आपके provisions या rules जो बनाए हो है elections के लिए वो कैसे काम करेंगे ठीक है ना अब यहां पर आपके पास activity है इस activity को आप note करेंगे अपनी notebook में और आप try करेंगे इसे करने की ठीक है हम आगे चलते है चलिए अब अगला topic है आपके पास election system in India अब इंडिया का है जो election system है वो कैसे काम करता है उसके बारे में हम य you may have noted above a reference to different methods or the system of elections you may have wondered that these were all about तो यह जितने भी आपके methods उपर लिखे गए थे कि different type के modes बताए है चलिए वो देखेंगे किस तरीके से आपके काम करते हैं you may have seen or read about different methods of electring or campaigning in the elections but what are different methods of elections there is a system of conducting elections there are authorities and rules about do's and don'ts is that what election system is all about तो यह आपसे question पूछ रहा है कि हमारे जो constitution में हर चीज को mention किया गया है कि किस तरीके से जो election conduct होंगे उसके बाद जो आपके जो electring होंगी या जो आपकी जो campaigning होगी वो किस तरीके से होगी ठीके ना क्या आपको जो आपके election conduct होते हैं वो उसमें क्या चीज करना चाहिए authority क तो उसको fair और free बनाने के लिए और क्या उनको नहीं करना चाहिए तो सारे rules set हो गए हैं तो क्या यही बस एक आपका जो election system बस यही है उसको भी हम चलो discuss करेंगे अब यह क्या जरूरत थी लिखने की constitution में कि vote कैसे count होंगे या representatives कैसे आपके elect होंगे तो simple है आपके vote आये हैं obviously लोगोंने vote दिया है candidate को जिसको ज़्यादा vote मिले वो आपका representative चुन लिया जायागा ठीक है ना यही तो इसका main reason होगा आपको क्या लगता है ठीक है आप भी कुछ और aspects है उनको भी हम discuss करेंगे तो और जाद आपको clear हो जाएगा तो यह आपको सोचना है because this question is not as simple as it appears to us इतना simple नहीं है ठीक है ना we have got so used to our system of election that we think that there cannot be any other way तो हम आपने elections की इतनी आदत पढ़ चुकी है कि हम ऐसा लगता कोई और भी रास्ता नहीं है बट वहां पे है different ways हो सकते हैं चलिए देखेंगे कैसे in a democratic election people vote and in their reference decides who will win the contest but there can be very different way in which people make their choices and very different way in which their references can be counted these different rules of game can make a difference to who the winner of the game will be some rules can favor bigger parties some rules can help smaller parties तो ये आपको ये समझाना चाहरे हैं कि जो कुछ rules आपने बनाए हैं कि किस तरीके से elections होंगे कई बार वो ऐसे rules क्या होते हैं वो कई बार बड़ी party को support करते हैं कई बार वो आपकी जो local parties होती हैं उनको support करते हैं तो उससे क्या होता है कि जो आपके election का result है या जो representatives होते हैं उनमें बहुत difference देखने को मिल सकता है ठीक ना changes हो सकते हैं उसमें so some rules can favor the majority community others can protect the minorities तो ये कुछ ऐसे rules बने हैं जो हर एक को देखने को मिलता है कि उसके favor में आपको काम करते हैं कई बार वो majority के favor में काम करते हैं कई बार वो minority के favor में काम करते हैं ठीक है ना तो इस चीज को हम देखेंगे आगे कि कैसे ये देखने को मिलता है differences, ठीक है ना? तो बस्वर्स सिस्टम के हम तरफ चलते हैं और देखते हैं कि ये क्या समझाना जाड़ा है ये कैसा system है First, Past and Post सिस्टम अगर आप इस newspaper में देखें तो इसमें क्या लिखा है पहली बार Congress को तीन चौथा ही बहुमत तो इससे आपको क्या देखने को मिलता है उसको हम इसमें discuss करते हैं Next paragraph में चलिए It talks one of the historical movement in India's democracy In the Lok Sabha elections 1984, the Congress party came to power winning 415 out of 543 Lok Sabha seats More than 80% of the seats समझ में आप वो तो 80% seats में आपे Congress ने जीती हैं 1984 में Such a victory was never achieved by any party in Lok Sabha What did this election show? अब इस election से क्या समझ में आता है उसको मिसमें discuss करेंगे ध्यान से आप समझेंगे इसको ठीक है ना आपको थोड़ा सा ये confusion लग सकता है बढ़ ये बहुत important है और इसको समझेंगे इस टॉपिक को समझने के लिए कि जो आपका first pass the post system क्या है The Congress Party won four-fifth of the seats Does it mean that four out of five Indian votes voted for the Congress Party? तो यहाँ पे four-fifth of the seats थी Total seats कितनी थी आपके पास? 543 seats थी तो उसकी four-fifth वहाँ पे Congress ने जीती तो इसका क्या मतलब होँआ कि जो five voters थे Indian voters थे क्या उन में से चार लोगों ने Congress को vote दिया होगा? चलिए देखते हैं नहीं दिया होगा क्यों? Take a look at the enclosed table The Congress Party got 48% of the votes This means that only 48% of those who voted Voted in the favor of the candidates put up by the Congress Party तो जो भी आपके candidates put up किये थे Congress Party ने उन में से 48% को लोगों ने vote किया But the party still managed to win more than 80% seats पर अगर आप seats के बात करें तो उस 48% जो candidates representative जो जीते हैं उन्होंने 80% seats पे उसकी लोग सभा की victory पाई ठीक है ना? अब हम नीचे कुछ performance देख लेते हैं टेबल बनी है हमार पास जैसे कि अगर हम 1984 की जो elections अभी हम इनको discuss करें डिफरेंट टेबल से आपको देखने को मिल जाएंगे नीचे जिनके percentage कम में पर शीट जाद है तो ये चीज क्या दिखाती है आपको कि उनके इतने percent के वाल आपके जो votes मिले हैं पर उनकी seats उनकी जो representatives थे उनकी seats में वो जादा थे ठीक है ना? अब this happened because in our country we follow a special method of elections under the system अब क्या होता है? हमारे यहाँ जो election system में वो क्या है? entire country is divided into 543 constituencies तो हमारी total country के अंदर कितनी constituencies हैं? लोग सभागी 543 आपकी constituencies हैं each constituency elects one representative ठीक है? यही तो होता है हर एक जगा का एक है मेले एक ही विधायक आपने सुना होगा तो हर एक constituency से आपका एक ही आपका representative चुनके जाता है the candidate who secures the highest number of votes in the constituency is declared elected और अगर चार candidate हैं जिस भी candidate को सबसे ज़्यादा vote मिलते हैं उसको ही elected समझा जाता है यही तो होगा जो भी हमारा system है it is important to note that in this system whoever has more votes than all other candidates is declared elected यही होता है इसमें the winning candidate need not sure a majority of votes अब आप कोई क्या कहा उसने यह बहुत important line है अब आपको ज़्यादा vote मिले हैं पांच candidates से तो आप elect होगे हैं बट इसका मतलब यह नहीं है कि आपको majority of votes लेने पड़ेंगे मतलब ज़्यादातर vote आपको मिले हैं इसा नहीं है आप 18% vote भी आपको मिले और 20 लोग खड़े हैं तो आप 18% में ही जीत गए जबकि आपके जो voters थे वो 100% थे समझ में आ रहा है मैं क्या समझाना चाहरा हूँ यहाँ पे कि आपका vote percentage matter करेगा आपके majority matter नहीं करेगी कि आपको ज़्यादा लोगों ने चुना है या कम लोगों ने चुना है अगर कम लोगों ने चुना है फिर भी आप जीत गए तो आप elected है यह इंडिया का election का जो system है ठीक है ना This method is called the first pass the post system ठीक है ना FPTP system इसको कहा जाता है The electoral race, the candidate who is ahead of others those crosses the winning post First of all is the winner ठीक है ना The candidate first उस चीज़ को पार कर लेते है वोट्स के उनको वोट्स में victory मिल जाती है ठीक है ना The method is also called the party system ठीक है ना This is the method of election prescribed by the constitution तो यह आपका method है जो कि constitution में mention किया गया है इंडिया के ठीक है ना तो यह जो आपको next paragraph में समझा रहे है कि percentage का जो आप मैंने अभी आपके थोड़े ज़रे समझाया है कि आप matter नहीं करता है आपको कितने percent vote मिले अगर आपको ज़्यादा मिले तो आप जीत गए है वोई चीज़ें यह आपे दिखा रहे है अगर आपके अवल 20% vote में जीत गए तो बाकी का जो 80% vote था बहुत सारा waste हो गया क्योंकि जाए तर जो majority थी वो तो हर गई क्योंकि आपको 20% में victory मिल गई ठीक है ना अगर आपके पास 6 candidate थे और आपको 20% मिल गए बाकियों को थोड़ा थोड़ा कम मिले किसी को 17% किसी को 17.5% vote मिले तो आप तो 20% vote में ही जीत गए तो बाकी जो majority थी जो हार गई जिनका representative नहीं आया वो हमारी election system में उसको हार आवा माना जाता है तो यह चीज़ यहां पर इन्होंने discuss करिए अब है अगला system जो है उसके कहते हैं proportional representation अब proportional representation इसको PR shortcut में लिखते हैं तो इसका क्या इसका method है उसको भी हम discuss कर लेते हैं लेट अस compare इस to how elections take place in Israel that follows a very different system of elections अब इस्राइल में क्या होता है वो भी हम यह आप डिसकस कर लेते हैं इस्राइल once the votes are counted each party is allotted the share of seats in the parliament in proportion to its share of votes देखो कितना different इनका method है इनके आपे क्या होता है कि कोई भी एक constituency है वहाँ पे क्या होता है कि जिस candidate को या जिस वहाँ पे party को vote किया जाता है ठीक है ना तो जो आपका proportional representation होता है वो इस party को vote किया जाता है कि किस party को जादा या किस party को कितना आपका voters का share मिला है अगर आपको 40% आपको votes मिले हैं तो वहाँ पे representative एक से जादा भी हो सकते हैं एक constituency में बट उनको जो seats मिलेंगी लोग सभा में हैं वो उसके जो share of votes होंगे अगर 40% है तो उसी का ratio निकाला जाएगा total seats में से और उसको 40% के हिसाब से वहाँ पे आपका representative मिल जाएगा तो आपको यह समझ में है हमारे यहाँ था है जिसको ज़्यादा vote मिले वो जीत गया बट वहाँ पे ऐसा नहीं होता है तो उसके percentage vote के हिसाब से उनको share किया जाता है तो यह main difference था आपका किसमें? proportional representation में ठीके नहीं? अब हम इसको में थोड़ा सा आगे देखते है आपको यहाँ से clear हो जाएगा समझ में आगा यह चीज में आपको डिसकस करिया अभी कि जितने percentage उनको vote मिलेगा उसी percentage के ratio के एसाब से उनको seats मिलेंगी लोग सबह में अब उससे क्या होता है देखो अगर आपकी कोई छोटी party है, local party है उसको भी अगर 5% यह 10% vote मिले हैं election में उस party को तो उस party के candidates को जगा मिलेगी उस ratio के इसाब से चाहे वो जीता हो या ना जीता हो clear हो गया? तो कितना यह best है एक तरीके से small parties के लिए है 1.5% of votes in order to be eligible to get seats in the legislature तो उनका एक criteria है कि कोई भी party है, उसको minimum क्या करना है आपको 1.5% total votes का लेना है जिससे कि उसको legislature में क्या मिल जाएगी seat मिल सकती है this often leads to multi-party coalition government और इससे क्या होता है? जो party बनती है वो बहुत एक coalition government बनती है जिसमें different parties के आपके representatives होते है आप देखे नीचे table दे रिखे नोंने कि जो उनके आपके legislature बना था 2003 में वो कैसा था? party और उसकी जो seats से देखो कितनी है? 37% उसके बाद national union है उसके पास seats कितनी है? 7% वैसे आपके बाद national religious party है उसके पास है 5% 5 seats है तो इसी तरीके से आप को यह देखेंगे कि different different यहां पे कैं है उनके पास seats है आप total seats कितनी है? 120 है तो 120 के इसाब से इनका share of seats कितनी हो जाएंगी? या उसके share of votes कितनी हो जाएंगे? वो इसके different होंगे यहां ठीके न? अब यहां पे आपको comparison दिया हुआ एक तरीके से FPTP और PR सिस्टम में क्या-क्या होता है जैसे कि अगर हम बात करें FPTP में तो वहाँ पे क्या होता है The country is divided into small geographical unit called constituencies or district यह आपने पढ़ा भी मैंने समझाया था और उसमें क्या होता है? पूरे एक large area में क्या होता है? पूरे आपको constituency नहीं होती है बस एक country में एक single constituency होती है पूरे आप country में देखते हैं कि किस party को कितने share मिले है? वोट के और उसी share के इसाब से उनको seats allot कर दी जाती है legislature में, ठीक है ना? Every constituency elects one representative, देखो FPTP में एक representative होता है यह सारी चीज़े मैं आपको अलड़ी समझा चुका हूँ और मैंने इसमें बताया था PR में क्या होता है? एक constituency में एक area में आप तो एक area में एक से ज़्यादा भी आपके representatives हो सकते है और यहाँ पे मैंने आपको बताया था मतलब 50% को आधा माना जाता है तो उससे ज़्यादा आपको मिल गए तो इसका मतलब आप मिजोरिटी में यह तो मतलब वह आपको आधिस से ज़्यादा सीटे मिल गई है तो आप उसके मतलब मिजोरिटी में है वो पार्टी ठीके न बट यहाँ पे क्या होता है candidate who wins the elections get the majority of votes यहाँ पे automatic गीव हो जाता है क्योंकि जो जिसको ज़्यादा आपके votes percentage मिलेगा उसको seeds भी ज़्यादा मिल जाएंगी तो obviously वो क्या हो जाएगा आपका majority में आ जाएगा तो FPTP के example क्या हो गया आपका UK हो गया इंडिया हो गया और आपके examples PR के क्या हो गया इसरेल हो गया निदरलेंड्स हो गया यह आपका example हो गया इसके तो यह हो गया आपका first part chapter का second part आपको जल्दी मिल जाएगा जिससे कि आपको समझ में आएगा कि why India adopted the FPTP system ठीक है न